अगर आप एक e-vehicle पर्चेस करना चाहते हैं और यहाँ पर लोन पर पर्चेस करना चाहते हैं e-vehicle तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला वीडियो अगर आप लोन लेते हैं e-vehicle पर लगातार यहाँ पर पेटरोल के प्राइस बढ़ रहे हैं लोग आप e-vehicle पर आ रहे हैं तो अगर आप e-vehicle पर्चेस करते हैं तो यह section आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो यहाँ पर income tax के अंदर छूट दी गई है section ATEEB के अंदर क्या है section ATEEB आए समझते हैं तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है deduction किसका deduction मिलेगा सर जो interest आप चुकाएंगे जो loan अगर आप लेते हैं पर्चेस करने के लिए electric vehicle उस vehicle पे अगर आप loan लेते हैं लोन का अगर आप interest जो है जब तक आप भरेंगे interest तब तक आपको यहाँ पर income tax department यहाँ पर छूट देने वाला है सर बट ध्यान रखेगा यह section जो है खतम होने वाला है 2023 तक सर यह section कब तक available है सिफ 2023 तक यानि एक साल के अंदर अगर आपने loan ले लिया तो आपका date of sanction हो गई तो आपको यहाँ पर इसका deduction मिलेगा कितना मिलेगा आईए समझते हैं फूरे section के अंदर तो सबसे बहले जान लेते हैं कौन है SSE eligible इस section के लिए यानि कौन SSE यहाँ पर जो electric vehicle अगर purchase करता है तो कोई भी sir कोई भी individual कोई भी person हो सकता है यहाँ पर individual यानि आम आदमी अगर आप individual है sir यहाँ पर company firm होफ की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर अगर आप एक आम आदमी है electric vehicle purchase करते हैं किसी भी financial institution से bank हो NBFC हो किसी भी जो financial institution है उससे अगर आप purchase करते हैं interest payable करते हैं उस loan का तो आपको यहाँ पर deduction मिलेगा sir कितना मिलेगा तो यहाँ पर condition दी गई है क्या है condition आईए देखते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान रखेगा कि loan जो है वो आपको purchase करना किसके अगेंस electric vehicle के अगेंस अगर electric vehicle के अगेंस आप loan purchase करते हैं तो यहाँ पर आपको यहाँ पर deduction यानि छूट मिलेगी किसकी मिलेगी वो ध्यान रखेगा interest की मिलेगी दूसरा point है यहाँ पर आपका loan sanction होना चाहिए कब sanction होना चाहिए एक अप्रेल 2019 से लेकर 31 से मार्च 2030 तक यानि एक साल का और अभी chance आपके पास है अगर एक साल के अंदर अगर आप electric vehicle purchase करते हो तो इस section का benefit उता सकते हो अगर आप loan पे लेते हो sir तो यहाँ पर एक अप्रेल से लेकर 31 मार्च 2030 तक आपका जो loan है वो sanction होना चाहिए तीसरी condition कोई भी financial institution होना चाहिए कोई भी NBFC होनी चाहिए चोती condition आप एक individual होने चाहिए यानि एक आम नागरिक होने चाहिए यहाँ पर कोई भी firm company उन किसी को भी deduction नहीं मिलने वाला है अगर आप एक individual है आम नागरिक है अगर आप loan लेते हैं सेंक्षन करवा लेते 31 माज 2023 से पहले electric vehicle के लिए तो आपको यहाँ पर interest की छूट मिल जाएगी सर यहाँ पर period of benefit कब से start हो जाएगा assessment year 2021 से यहाँ पर आपके लिए benefit start हो चुका है सर जिन लोगों ना already ले लिया है वो यह benefit ले रहे है हर साल उन्हें डेड़ लाग का यहाँ पर deduction मिल रहा है और कब तक मिलेगा यह जब तक आप loan चुका नहीं देते सर तब तक आपको यह मिलता रहेगा सर अगर हमने एक चार 2023 के बाद अगर loan sanction करवा है तो आपको नहीं मिलने वाला विकोज इसकी में 31 मार्च 2023 तक ही available है 31 मार्च 2023 के बाद आप अगर sanction करवाएंगे तो आपके लिए यहाँ पर कोई benefit नहीं मिलने वाला है बट 31 मार्च से पहले अगर 31 मार्च को भी अगर आपने loan sanction करवा लिया है तो अगले आने वाले जितने भी साल जब तक आप repayment करेंगे चाहे 2023, 24, 25, 26, 27 आपको यहाँ पर जो है उसका interest का benefit मिलेगा तो 31 मार्च तक आपके पास समय दिया गया है ध्यान रखेगा कितना deduction मिलेगा सर देड़ लाग तक का maximum मिलेगा अगर आपके interest amount दो लाग का है सालाना तो आपको देड़ लाग तक ही मिलेगा उसके बाद अगर आप इस section के अंदर deduction ले ले लेते तो उसके अलावा आप कोई भी other section में deduction नहीं ले पाएंगे ध्यान रखेगा financial institution किसे कहेंगे banking company को bank होगी उसे या कोई nbfca उसे भी यहाँ पर आप लेंगे loan तो भी चलेगा सर electric vehicle कौन सी होनी चाहिए सर electric motor वाली जो vehicle होगी उसी को electric vehicle यहाँ पर माना गया है आईए एक example के थूरू हम आपको समझाते हैं यहाँ पर कैसे आपको यहाँ पर calculate करना है electric vehicle का deduction आपको कैसे मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चेतन जी है और दिनेश जी है चेतन जी ने यहाँ पर loan लिया है सर 20 लाग का loan लिया है और दिनेश जी ने यहाँ बारा लाग का loan लिया है इन्होंने NBFC से लिया है, इन्होंने Public Sector Bank से लिया है, को इशुनी है, इन्होंने 14 2020 से लिया है, इन्होंने कब से sanction करवा है, date of sanction क्या है सर, यहाँ पर, date of sanction है, सर, 14 2020 और इनकी 33 2019 है, अब इन्होंने यहाँ पर purchase किया, electrical vehicle, दोनोंने, for personal use के लिए, अब यहाँ पर, cost of vehicle कितनी है cost of vehicle कितनी है, इनकी 22 लाग है और इनकी 18 लाग है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर 20 लाग का loan लिया है, 22 लाग की cost है, 10% का interest यहाँ पर rate दोनों की same है, तो यहाँ पर इस case में, सबसे पहले हम दिनेश की बात कर लेते हैं, तो दिनेश के लिए क्या यहाँ पर interest की छूट मिलने वाले है, तो दिनेश ने सबसे पहले यहाँ पर जो loan sanction करवाया है, वो before the period sanction करवाया है, यानि 14 2019 के बाद नहीं करवाया है, तो इने कभी भी यहाँ पर loan का benefit नहीं मिलेगा सर, deduction का ATEEB का जो है, वो deduction का benefit नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर दिनेश जी जो है, व यहाँ पर दो लाग का interest आता है सर, सालाना, तो यहाँ पर दो लाग का interest है, पर maximum हमें कितना allowed है सर, देड़ लाग ही allowed है, तो कितना मिलेगा deduction सर, देड़ लाग का मिलेगा सर, तो यहाँ पर दो लाग का नहीं, बट सिफ देड़ लाग का यहाँ पर deduction मिलने वाला है, तो हर स साल डेड़ लाग का है तो डेड़ लाग से जादा नहीं मिलने वाला है तो इसकेस में चेतन जी को जो है 20 लाग का जो लोन है वह इन्होंने संक्षिन कर रहा है एक चार 2020 के अंदर तो संक्षिन डेट देखी जाएगी जिस समय डिस्बर्सल हुआ एक पांच 2020 को यहां पर डिस्बर्सल हुआ वो नहीं देखा जाएगा यानि अगर आपने लोन जो है 31 मार्च को लिया है सर संक्षिन करवा दिया अगर आपने 31 मार्च 2023 को तो भी आपका यहां पर डिड़क्शन मिल जाएगा आपको डेट लाग तक का अगर disbursement बाद में भी हुआ 31 मार्च से पहले पहले अगर आपने करवा दिया 31 मार्च को भी अगर आपने sanction करवा दिया इवेकल लोन के लिए section 80 EEB का आपको deduction मिलेगा सर सीधे सीधा 1.5 रुपिया तो 1.5 रुपिया आपका interest का benefit मिलेगा कब तक मिलेगा जब तक आप repay करते हैं 2030 तक repay करते हैं 2025 तक repay करते हैं जब तक आप repay करेगे तब तक हर साल आपको 1.5 रुपिया यहाँ पर जो deduction मिलने वाला है तो ध्यान रखेगा e vehicle purchase करते हैं 50,000,000 का income tax में benefit मिलेगा एंड आप individual होने चाहिए और यह जो section है वो सिर्फ यहाँ पर आपको इंट्रेस्ट पर ही benefit देता है अगर आप loan लेते हैं e vehicle पर आज का वीडियो पस्दा है चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रुक देगा ज़ज़दा शेयर ज़रुक देगा दफनिवाद